आज की इस वीडियो में हम आपको गले के लिए बहुत ही बढ़िया नुस्खा दे रहे हैं फ्रेंड्स। अगर आपका गला बैठा है तो ये नुस्खा आपके लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर हो सकता है। गले का बैठना, आपकी आवाज़ असाधारण रूप से बदल जाना, किसी से बात करने पर आपको बहुत ज़्यादा दर्द होना, ये सारी समस्याएँ अगर आपको हैं तो बिल्कुल भी नहीं घबराइए। हम आपके लिए घरेलू नुस्खा प्रस्तुत कर रहे हैं। तो इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको चाहिए होगी छः काली मिर्च और छः बतासे। बतासे जो हम आपको दिखा रहे हैं, ये बतासे पूजा की दुकान पे या आपको अगल बगल दुकान पे भी मिल जाएँगे। ये पूजा में भी लगते हैं बतासे, तो वही बतासे हैं ये। और काली मिर्च आपको गिन के लेनी है। हमने छः काली मिर्च ली है और छः बतासे लिए हैं। जितनी काली मिर्च लेंगे उतने ही हम बतासे लेंगे। और रात में खाना खाने के बाद हम इसको चबा लेंगे। ये छः बतासे और छः लौ छः काली मिर्च को हम चबा लेंगे और उसके बाद हम पानी नहीं पियेंगे, सो जाएँगे। तो आप सुबह देखेंगे कि आपका गला बिल्कुल खुल जाएगा, आपकी आवाज़ बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। ये बहुत अच्छा नुस्खा है फ्रेंड्स, आप इसको एक बार ज़रूर करके देखिएगा। अगर आपका गला बैठा है, आप अपने गले की आवाज़ से परेशान हैं, बैठे हुए गले से परेशान हैं, गले के दर्द से परेशान हैं, तो आप इस नुस्खे को एक बार ज़रूर करिएगा। अगर आपको बतासा ना मिले तो आप यहाँ पर मिश्री का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मिश्री भी आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगी। मिश्री मेरे पास इस समय नहीं थी तो मैंने आपको बतासे दिखाए हैं। अगर मिश्री होती तो मैं बतासे में ही आपको ये उपाय बताती। बतासे आपके लिए कम, मिश्री आपको ज़्यादा फ़ायदा करेगी। तो अगर आपको मिश्री मिल जाती है तो आप मिश्री का ही इस्तेमाल करें। लेकिन एक बात का आप ध्यान रखें कि मिश्री आप डली वाली ही लीजिए, वो आपको ज़्यादा फ़ायदा करेगी। वो छोटे छोटे टुकड़ों वाली कम फ़ायदा करती है। इसी के साथ ही हम आपको दूसरा उपाय भी बता देते हैं। तो इसमें आपको लेना है एक ग्राम काली मिर्च, यानी कि काली मिर्च के दस दाने आप ले लीजिए और इसको छोटा छोटा सा कूट लीजिए। आप इसका पाउडर बना लीजिए। अगर आपके पास पाउडर है तो आप उसका इस्तेमाल ना करें, ताज़ी काली मिर्च को ही कूटें। आप चाहें तो इसको बेलन की मदद से भी महीन पीस सकती हैं। ये आसानी से बेलन से भी पिस जाती है, इसका पाउडर बन जाता है। तो आपको ज़्यादा काली मिर्च नहीं लेनी है, सिर्फ दस लेनी है। तो आप घर पे बेलन की मदद से भी इसको महीन कर सकती हैं। ये पतला हो जाएगा बिल्कुल आराम से। काली मिर्च का पाउडर जब हम यूज़ करते हैं तो वो हमारी दवा में उतना ज़्यादा असर नहीं करता है, और जब हम ताज़ा ताज़ा किसी भी चीज़ को कूट के बनाते हैं तो वो हमको ज़्यादा फ़ायदा करता है। इसलिए आप बिल्कुल भी पाउडर का यूज़ ना करें। तो देखिए हमने इसको कितनी आसानी से और कितनी जल्दी इसको कूट कर तैयार कर लिया है। ये बिल्कुल बन गया है पाउडर की तरह।
तो बहुत ज़्यादा ये पतला तो नहीं हुआ है, लेकिन हमको जितना लेना है यूज़ करने भर का हमारा निकल आया है। और अब हम देसी घी ले लेंगे। देसी घी होना चाहिए, चाहे गाय का हो या भैंस का हो। आप कोई भी देसी घी ले ले, ले सकती हैं और इसको आप थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। देखिए मैंने गर्म कर लिया है और इसी में आप काली मिर्च को मिक्स कर दीजिए। तो ये आपका बहुत अच्छा नुस्खा बनकर तैयार हुआ है। ये आपका गला तो साफ़ करेगा ही करेगा, साथ में आपको अगर खांसी आती होगी उसमें भी आपको फ़ायदा करेगा, जुकाम में भी आपको फ़ायदा करेगा। ये भी बहुत ज़बरदस्त नुस्खा है फ्रेंड्स। इसको भी आप रात को सोते समय लीजिए, खाना खाने के बाद आप इसको ले लीजिए और उसके बाद आपको पानी नहीं पीना है। सुबह देखेंगे तो आपको बहुत सारे फ़ायदे नज़र आएंगे, आपकी खांसी भी चली जाएगी और गले का दर्द भी ठीक हो जाएगा, बंद गला खुल जाएगा। तो ये वीडियो हमारी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ।